बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to AMS High School. आज हम Class Two Urdu medium की साइंस पढ़ेंगे। हमारा आज का लेक्चर नंबर सिक्स है। हम यूनिट नंबर टू पढ़ रहे हैं, जानवरों की इकसाम। कल हमने पढ़ा था कि जानवरों की कई इकसाम होती हैं। वो अपनी जसामत यानी जिस्म, रंग और शक्ल के लिहाज से एक दूसरे से मुख्तलिफ़ होते हैं। जैसे तोते का रंग सब्ज़ होता है तो वो इसे सब्ज़ पत्तों में छिपने में मदद देता है। ज़ेबरे के ऊपर धारियाँ होती हैं जो इसे झाड़ियों में छुपने में मदद देती हैं। आज हम सवाल नंबर तीन से इसकी रीडिंग करेंगे। सवाल नंबर तीन है, क्या मुख्तलिफ़ जानवरों की बैरूनी बैरूनी यानी बाहर वाली जिल्द मुख्तलिफ़ होती है? इसका जवाब है जी हाँ, मुख्तलिफ़ जानवरों की बैरूनी यानी ऊपर वाली जो जिल्द उनकी होती है, बाहर वाली जिल्द, बैरूनी जिल्द मुख्तलिफ़ होती है। घोंघे के ऊपर खोल होता है, तोते के पर होते हैं, खरगोश की फर और मछली के चाने होते हैं। एक बार फिर से सवाल को पढ़ते हैं। सवाल नंबर तीन है, क्या मुख्तलिफ़ जानवरों की बैरूनी जिल्द मुख्तलिफ़ होती है? इसका जवाब है जी हाँ, मुख्तलिफ़ जानवरों की बैरूनी जिल्द मुख्तलिफ़ होती है। घोंघे के ऊपर खोल होता है, तोते के पर होते हैं, खरगोश की फर और मछली के चाने होते हैं। इस सवाल में हमने पढ़ा है कि जानवर अपनी जिल्द के एतबार से भी मुख्तलिफ़ होते हैं, यानी कुछ जानवरों के ऊपर खोल होता है जैसे घोंघे के ऊपर, तोते के पर होते हैं, खरगोश की फर होती है और मछली के ऊपर चाने होते हैं। तो इस तरह जिल्द के एतबार से भी जानवर एक दूसरे से मुख्तलिफ़ होते हैं।
सवाल को एक मरतबा फिर पढ़ते हैं। क्या मुख्तलिफ़ जानवरों की बैरूनी जिल्द मुख्तलिफ़ होती है? इसका जवाब है जी हाँ, मुख्तलिफ़ जानवरों की बैरूनी जिल्द मुख्तलिफ़ होती है। घोंघे के ऊपर खोल होता है, तोते के पर होते हैं, खरगोश की फर और मछली के चाने होते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज हमने सवाल नंबर तीन पढ़ा है। आपने सवाल को अच्छी तरह से ज़ुबानी याद करना है और अपनी नोटबुक पर लिख कर चेक करना है। आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगें तो इन्हें लाइक करें, बेल आइकन पर प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। कल इंशाल्लाह अगले लेक्चर के साथ मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।